नमस्ते से बैठो बैठी ये कौन है ये चाचा जी नमस्ते कैसे आप कुछ लेंगे चाए कॉफी कुल्फी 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 अभी कुल्फी रहने दो चाचा ये बोलते नहीं बोल नहीं सकते गूंगे हैं तभी लाए हो खै छोड़िये मिश्टर नाम क्या है आपका इनका नाम क्या है जमीर फूडी मिश्टर फूडी आपको तो पता ही होगा अगले महिने से फाइनल टर्म पेपर शुरू हो रहे हैं मुंडी हिला सकते हो हाँ आती ना चाचा मुंडी हिला दो अगले महिने से फाइनल टर्म के पेपर शुरू हो रहे हैं और इसने अभी तक पढ़ना शुरू भी नहीं किया है पूरा दिर स्कूल के ग्राउंड में क्रिकेट खिलता रहता है मेरी क्लास ग्राउंड फ्लोर पर यह है विक्टों के ज़श्ट पीछे तो जान पूछ के पीछे वाला डेविलियर वाला शॉट मारता है सर मैं नहीं मारता बंचोरदास मारता है तुम्हारा वो बंचोरदास तो एक नंबर का हरामी है मन करता है कान के नीचे दो चपेड लगाऊं क्या हुआ इनको? रॉक के बहुत बड़ी फैन है रॉक के वो बंचोर दास किसी दिन हाथ लग गया तो पिटेगा इन बच्चो ने तो हद ही मचा दी है कैंटीन में मेरे नाम का बिल फारती है उनको पांच हजार रुपे देने है मुझे घर जाके बीवी को बताया तो कहती तुम्हें मेरे हाथ का खाना पसंद नहीं आता जो कैंटीन में खाते हो मैंने का अरे मेरी लाली खाना पसंद नहीं आता तो रोज डिबबा कैसे खाली मिलता है मेरा भूत खाता है उस दिन घर गया तो मेरा टेस्ट लेने लगी कि आलू की सबजी कैसी बनी थी अब कभी-कभी याद नहीं रहता तो बोलती है ठीक बनी थी कहती आलू की नहीं भिंडे की बनी थी तुम फेक देते हो खाना जबरदस्ती टक्टी करके उसको दिखाया वो देखो बिंडी तेर रही है तब जाके मानी हम कहा थे? कैंटीन कैंटीन में 5,000 रुपे दिने हैं उनको सर मैंने ही खाता कैंटीन से बंचोरदास खाता है मेरा बस चले तो उसको धक्के मार के बहार निकाल दूँ 14 फरवरी को स्कूल क्यों नहीं आए? सर शादी में गया था अब जब फाइनल का रिजर्ट आएगा ना तो उसमें तेरी बारात निकलेगी गल्फ्रेंड के साथ गय थे बोल दो क्या शर्माना सारी शरम तो बेच खाई किस लिए? बहुत अरे क्यों? किस लिए? फिल्म देखने कौनसी? सनम रे तुझे पास होने में लग जाएंगे दस जनम रे सनम रे तुमारा वो दोस बंचोरदास भी नहीं आया? कहा था? वो भी मेरे साथ था तुम दोनों के बीच में वो क्या कर रहा था? वैसे भी उसकी गल्फरेंड तो बनी नहीं सकती अकेला ही रह जाएगा जिन्दगी बार बहुत हो गया तब फे देख रहा हूं या आदमी मेरे भाईयों के बेफर्तिक कर रहा है मेरे कल मेरे कल मेरे कल बोल पड़े चाचा जी बोल पड़े चाचा जी बोल पड़े क्यों बोल पड़े भाईयों मैं इनका हाहा नहीं हूं भाईयों हाहा ये चर को हर बोलता है और सर को फर भाईयो बैंचो का कजिन है समीर फुद्धी इकना बड़ा जूट, अभी प्रिंसिपल को मताता हूँ अपनी टटी पे उनीफे धुलवाते हो क्या खुट कुट निकर फकते, बहें फंभालने फकते और टीहर बनेंगे और तु फनम रे टिखने क्या तक पागर हूती है, डेड़ पूद देख क्या था उसका सुबे का शोव हाउसफुल था, अरे बहुत फैंगी थी, फैंगी रोमेंटिक सी थी, पता नहीं मैं कैसी थी अरे क्या पाते चल रही हैं याँ पे मुझसे आसे बात मत करो, बुन में नहीं गूदा, तो भीह में काहे कूदा और कूप बोलना है, फिजिक्स के एक्जाम में इंसे सवाल पूछा, कि एक्स्प्लें ग्रैविटी विद एक्जाम्पल्स, बाकी सबने न्यूटन और एपल वाले एक्जाम्पल दिया, इसने लिखा, ग्रैविटी इस लाइक कुदृत का करिश्मा, वेन वी सिट तू शि और इसका वो दोस बंचोड़दास और आपका भाई, उसने लिखा, ग्रैविटी इस आज में ऊपर आस्मा नीचे, तो अरे आस्मा इनके क्लास में पढ़ती है लड़की, दोनों चिपके रहते हैं पूरा टाइम, पहले के जमाने में बहुत बड़ी पनिश्मेंट होती थ आज बिठा देते थे, आज कल ऐसा करो, तो दोनों की आखें चमकने लगती हैं, जैसे रोका फिक्स कर दिया हो, लड़का लड़की नहीं हिट केंगे, तो कौन हिट केंगा, तो अरे कोई उमर भी तो होती है, अफेक्षन, अट्रैक्षन, और मफ्तर बेफन, कि कोई उमर नहीं होती, चलते हैं, चलते हैं, सोरी सर, सोरी सर, सोरी सर, और कोई हुगली करनी है, हेलो, 24 नंबर में चाय भेज़ दो, क्यों, अरे दे दूगा पांच हजार यार, कही नहीं चारा मैं, झाल